Hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, यानी कि बजट डे के लिए हमारे क्या इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पर शिफ्ट हो रहा है, मार्केट यहाँ से कहाँ पर बाउंस ले सकता है या फिर हमें गिरावट कंटिन्यू देखने को मिलेगी, इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अब भी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पर निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। इसके साथ साथ स्टॉक्स के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे आपको मेरे चैनल के ऊपर और एजुकेशनल वीडियोस भी मैंने अपलोड किए हुए हैं, जैसे कि ऑप्शंस ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, यहाँ तक कि कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर भी मैंने अपलोड किए हुए हैं वीडियोस। आपको ये सारी वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पे ही मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर इस चैनल के ऊपर इस वीक से फिन निफ्टी का एनालिसिस भी मिलने वाला है। तो सारी आपको जानकारी शेयर मार्केट के रिलेटेड, ऑप्शंस के रिलेटेड, स्टॉक्स के रिलेटेड यहाँ पर इस चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो एक और इम्पोर्टेंट बात वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगी, अगर आपने मुझे अभी तक मेरे पब्लिक Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। ये चैनल पर ज्वाइन करने के क्या फायदे हैं, तो यहाँ पर लाइव मार्केट के दौरान आपको इम्पोर्टेंट ऑप्शंस के ऊपर अपडेट्स मिलती जाती है और ये सारी अपडेट यहाँ पर लाइव मार्केट के दौरान आपको मिलती है। तो इसके लिए आपको ये चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। ये फ्री चैनल है, इसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना है। इस चैनल का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है। ये सारे ऑप्शंस के रिलेटेड आपको ट्रेड यहाँ पर इस इस पब्लिक चैनल के ऊपर मिलते हैं। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं प्रीमियम मेंबरशिप ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पर जो आपको ट्रेड्स मिलते हैं ये आपको नॉलेज के लिए होते हैं, आपको गाइडेंस के लिए होते हैं। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स भी मिलते हैं। और अगर आप यहाँ पर एसएल और टारगेट्स भी चाहते हैं तो आपको प्रीमियम मेंबरशिप ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसकी फीस जो है वो वन मंथ के लिए टू थाउजेंड है और ये ऑफर चल रहा है इसलिए टू थाउजेंड है। अदरवाइज अगर आप चेक करोगे तो फोर थाउजेंड रुपीज पर मंथ है। तो जिनको भी ज्वाइन करना है वो मंथली बेसिस के ऊपर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कल के लिए भी स्पेशल मेंबरशिप ओपन की हुई है बजट डे के लिए, तो सिर्फ वन नाइन नाइन रुपीज ही है। तो यहाँ पर आप ये पे करके सीधा आप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, सिर्फ आपको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप या फिर Telegram पे आप मैसेज सेंड कर सकते हैं। पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज देना है ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर सकूं, और कुछ करना नहीं है। तो कल के लिए सिर्फ 200 देकर आप यहाँ पर लैक्स के अंदर प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर आपका बीस तीस हजार रुपये कैपिटल है तो आप बजट डे के दिन कम से कम दस हजार तक का प्रॉफिट बना सकते हैं, वो भी सिर्फ वन नाइन नाइन रुपीज में। तो यहाँ पर जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपको कल प्रॉफिट बनाना है तो। यहाँ पर ये जो चैनल है इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। तो अभी सीधा चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर। तो देखिए बैंक निफ्टी ने रिवर्सल कहाँ पर लिया है। आज की बात करें तो मैंने आपको कहा था कि अगर निफ्टी बैंक यहाँ पर forty thousand two hundred three fifty का लेवल, ये लेवल अगर होल्ड करता है तो यहाँ से हमें एक बाउंस देखने को मिलेगा। तो वही आज देखने को मिला। थोड़ा बहुत रेंज बाउंड सेशन था, थोड़ा ट्रैप था, बेयर्स ट्रैप था, यहाँ पर थोड़ी गिरावट भी दिखाई दी, लेकिन डेज लो से रिकवरी करते हुए निफ्टी बैंक ने 40,811 तक का इंट्राडे हाई किया था। तो आप चेक कर सकते हैं, हमारा ये कल का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था। मैंने ये लेवल्स कल के वीडियो में बताए थे आपको, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए सीधा हमें अपसाइड के लिए निफ्टी बैंक के अंदर एक रिवर्सल देखने को मिला और निफ्टी बैंक ने फिलहाल ये कैंडल का लो अभी तक मैनेज किया हुआ है आज के लिए। और आज के सेशन की बात करें तो क्लोजिंग भी बढ़िया मिली है 40,500 के ऊपर। तो कल क्या हो सकता है, तो उसके पहले हम लोग एक बार ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। अभी भी देखिए वन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें 42,000 के ऊपर दिख रहा है। तो मैंने कल भी कहा था शॉर्ट कवरिंग रैली हमें देखने को मिलेगी। तो अभी देखिए यहाँ पर देखिए लैक्स में कोई ओपन इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो सत्तर हजार का हाईएस्ट है थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर और सिक्सटी फाइव थाउजेंड का बना हुआ है चालीस हजार के ऊपर। पुट राइटिंग की बात करें तो बाईस हजार की हाईएस्ट पुट राइटिंग चालीस हजार के लेवल के ऊपर हुई है। यहाँ पर सामने अगर देखें तो उतनी बढ़िया कॉल राइटिंग हमें देखने को नहीं मिल रही है। उल्टा यहाँ पर अगर देखें तो दस हजार की एग्जिट देखने को मिल रही है forty forty two thousand five hundred के लेवल से। यहाँ पर अगर देखें तो बिल्डअप कहाँ पर हो रहा है तो देखिए three thousand, four thousand, eight thousand यहाँ पर हमें जो है वो कॉल राइटिंग देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पर ये लेवल्स भी अपसाइड के लिए टूटने के चांसेस बने हुए हैं निफ्टी बैंक के लिए। कल निफ्टी बैंक अगर एक बार चालीस हजार पाँच सौ होल्ड कर लेता है, इससे नीचे नहीं जाता है, तो 41,000 और 41,500, 600 के टारगेट्स हम लोग निफ्टी बैंक के अंदर लेकर चल सकते हैं अपसाइड के लिए। सिनारियो तो वैसे ही बना हुआ है। अभी यहाँ पर अगर चार्ट के ऊपर देखें तो देखिए चार्ट के ऊपर जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस मुझे यहाँ पर दिख रहा है वो दिख रहा है 40,980 का। ये थोड़ा मैं ऊपर के साइड में शिफ्ट कर रही हूँ ये रेजिस्टेंस का लेवल।
41,030 के लेवल आप मार्क कर सकते हैं। यहाँ पर मुझे एक रेजिस्टेंस दिख रहा है। अगर निफ्टी बैंक इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर रहेगा। अगर 41,050 निफ्टी बैंक ओपनिंग ही करता है इस लेवल के ऊपर और इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली हमें 41,370 380 तक जाती हुई दिखाई देगी। यहाँ पर फिर निफ्टी बैंक के लिए एक रेजिस्टेंस बना हुआ है। फिर ये जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट है, ये जब तक नहीं टूटेगा अपसाइड नहीं जाएगा। तो कल की अगर बात करें तो ओपनिंग अगर गैप अप हो जाती है 41,000 के ऊपर तो यहाँ से 41,370 380 के टारगेट्स निफ्टी बैंक के लिए बने हुए हैं। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है या फिर 550 600 के पास ओपनिंग होती है तो चांसेस है यहाँ से थोड़ा नीचे आकर, यानी कि 350 360 के पास एक आप सपोर्ट मार्क कर सकते हैं। तो ये सपोर्ट के पास से हमें एक बाउंस देखने को मिल सकता है, या फिर ये सपोर्ट तोड़कर यहाँ पर जो सपोर्ट है इस सपोर्ट से हमें एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है निफ्टी बैंक के अंदर। तो पॉसिबिलिटीज मैंने आपको बता दी है, सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स भी यहाँ पर ड्रॉ कर लिए हैं। तो ये लेवल्स अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लीजिएगा और जो एनालिसिस बताया है उसके हिसाब से ट्रेडिंग कीजिएगा। और जैसे कि मैंने आपको कहा है कि वो पब्लिक चैनल जो है वो ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि लाइव मार्केट के दौरान आपको मैं इम्पोर्टेंट अपडेट्स वहां पर देती जाऊं। तो अभी बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी के ऊपर। तो निफ्टी की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है, तो 17662 के पास निफ्टी बंद हुआ है और निफ्टी ने कैंडल बेरिश फॉर्म की हुई है। तो निफ्टी ने भी यहाँ पर 17,500 का सपोर्ट आज होल्ड रखा हुआ है और इस रेंज में ट्रेडिंग कर रहा है। अभी इंपॉर्टेंट है कि इस लेवल से ऊपर जाए। अगर निफ्टी कल इस लेवल से ऊपर रहता है तो यहाँ से निफ्टी के 18,000 तक के जाने के चांसेस बने हुए हैं। बीच में 17,800 के पास रेजिस्टेंस है, लेकिन ये पूरा पैच ही रेजिस्टेंस का है। अगर यहाँ पर भी थोड़ा टाइम रुकता है निफ्टी तो भी चांसेस है निफ्टी के 18,000 और 17,950 तक जाने के। डाउन साइड की बात करें तो बीच में निफ्टी के लिए सपोर्ट कहाँ पर बना हुआ है, तो देखिए 17610 यहाँ पर एक निफ्टी के लिए सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरफ जाएगा निफ्टी 17510 के पास, और अगर वो टूटता है तो डाउन साइड के लिए 350 एंड 200 का सपोर्ट निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो निफ्टी ने भी हमारे रेजिस्टेंस को देखिए यहाँ पर होल्ड रखा हुआ है 735 तक। अभी आज का इंट्राडे हाई था, इसके ऊपर नहीं जा पाया है, लेकिन अगर निफ्टी कल यहाँ पर आता है और अगर आपने अभी तक प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो थोड़ा सा प्रॉफिट जरूर बुक कर लीजिएगा।
क्योंकि यहाँ पर गिरावट के भी चांसेस मुझे निफ्टी के अंदर दिख रहे हैं और निफ्टी गिरेगा तो बैंक निफ्टी को भी लेकर गिरेगा ही गिरेगा। तो यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं। अपने चार्ट के ऊपर ये दोनों लेवल्स, ये दोनों इंडेक्स के लेवल्स जो है वो मार्क कर लीजिएगा, ताकि आपको कल के दिन यानी कि बजट दिन, बजट के दिन अच्छे से प्रॉफिट हो सके और आपका नुकसान कम हो। और पब्लिक चैनल को फॉलो करना मत भूलिएगा, क्योंकि कुछ भी अपडेट रहती है तो मैं वहीं पर अपडेट करती जाऊंगी। तो आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.